हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है जी आपका। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए पनीर की बहुत ही अमेजिंग रेसिपी। जो आज हम पनीर बनाने जा रहे हैं ना, वो कोई आम पनीर नहीं है, ये है जी Amritsar की स्पेशल paneer bhurji. आपको पता है Amritsar का खाना पीना बहुत मशहूर है, चाहे सतपुड़ा ले लीजिए, चना मट्ठी ले लीजिए इसकी, मतलब बहुत ही बढ़िया चीज़ें हैं वहाँ पे जो बनती है। तो थोड़ी सी कोशिश मैंने भी की है ढाबा स्टाइल में Amritsari paneer bhurji बनाने की। तो चलिए फिर फटाफट रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले ले लेंगे जी आधा कप मटर, अच्छे ढंग से धो लेंगे इन्हें और कुकर में डालेंगे साथ ही आधा गिलास पानी और इसे ना हमने विसल दिलानी है तीन, जस्ट तीन विसल में बहुत बढ़िया जो मटर हैं बॉइल्ड हो जाएंगे। मतलब इतनी बढ़िया रेसिपी है ना। मटर मैंने इसलिए पहले उबाल लिए हैं ताकि जब आप भुर्जी बनाओगे ना तो अपने ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस यहाँ पे मैंने तीन बड़े बड़े प्याज लेके उन्हें मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है। अगर आपने आज तक कभी paneer bhurji में मटर नहीं ना डाले तो इस पर ज़रूर डालिएगा, अमेजिंग टेस्ट आएगा। यहाँ पे मैंने लिए हैं जी तीन बड़े टमाटर, साथ ही हरी मिर्च ली है दो। इनको भी मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेंगे और इन्हें भी ग्राइंड कर लेंगे। देखिए जो मिक्सर ग्राइंडर था ना उसमें मैंने प्याज ग्राइंड किए थे, इसलिए मैंने इसे धोया नहीं, उसी से काम चला लेंगे। तो लीजिए जी दोनों चीज़ें हो गई हैं हमारी ग्राइंड, प्याज और टमाटर। अब क्या करना है जी, अब हम लेंगे पैन या कढ़ाई में तेल, तीन से चार चम्मच हम लेंगे तेल। अब तेल को अच्छे ढंग से गर्म करके पहले उसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग और उसके बाद डालेंगे जीरा। देखिए हींग से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। मैं तो ज़्यादातर दाल या सब्जी में हींग डालती ही डालती हूँ, मुझे इसका फ्लेवर बहुत पसंद है। अब साथ ही इसमें डालेंगे ग्राइंड किए हुए प्याज। देखिए यहाँ पे मैंने कोई लहसुन का यूज़ नहीं किया, आप चाहो तो लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हो। प्याज को अब हमने देखिए तब तक भूनना है जब तक ये लाइट ब्राउन कलर का ना हो जाए, मतलब चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे इसे भूनने में लगेंगे। साथ साथ में हिलाते ज़रूर दिख जाइएगा। देखिए प्याज का कलर काफ़ी हद तक चेंज हो गया है। अभी हमने एक से दो मिनट इसे और भूनना है। बस जब प्याज जब भुन जाएगा ना, फिर हमने क्या करने हैं, इसमें डालने हैं सारे मसाले। देखिए जब आप प्याज को अच्छे ढंग से भून लेंगे ना, फिर उसमें सारा नमक हल्दी वगैरह डालते हो ना, तो इससे जो सब्जी का कलर है बहुत ही बढ़िया आता है। यहाँ पे मैं एक चम्मच ले रही हूँ नमक। आप अपने पनीर की क्वांटिटी के हिसाब से नमक मिर्च ज़्यादा या कम कर सकते हो। पिसी हुई लाल मिर्च ली है, साथ ही ली है हल्दी, कुटी लाल मिर्च है, आप कुटी लाल मिर्च को स्किप भी कर सकते हो। और थोड़ा सा डाला है पानी ताकि मसाला बढ़िया तरीके से लग जाए। बस देखिए अब इसे अच्छे ढंग से हम हिला लेंगे और इसे हमने ना अब दो से तीन मिनट और पकाना है। दो से तीन मिनट और पकाने के बाद फिर हम इसमें डाल देंगे जो हमने टमाटर प्यूरी बना के रखी थी ना, वो डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे ढंग से हम हिला लेंगे। अब हमने टमाटर प्यूरी को तब तक पकाना है जब तक जो टमाटर हैं अच्छे ढंग से गलना चाहिए और जो प्यूरी है वो ऑयल ना छोड़ दे, तब तक हमने इसे अच्छे ढंग से भूनना है। देखिए कलर कितना बढ़िया आया है। ऐसा ही कलर आपको चाहिए ना तो आप जब प्याज भुनोगे ना तो उसमें सारे मसाले डालिएगा, फिर देखिएगा बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। बिल्कुल Amritsari paneer bhurji जो बन रही है ना, खा के मज़ा आ जाएगा आपको। इसे चाहे नान के साथ खाइए चाहे चपाती के साथ, बहुत ही टेस्टी बनती है।
अब देखिए जो हमने टमाटर प्यूरी डाली थी तो उसने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे हम कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके। क्या होता है कई बार जब हम कसूरी मेथी यूज़ करते हैं ना तो वो थोड़ी सीली सीली सी हो जाती है, तो इसके लिए बहुत तो आप क्या कीजिएगा, तवे पे हल्का सा इसे रोस्ट करके फिर इसे डालिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। अब इसके बाद डाल देते हैं इसमें पनीर। यहाँ पे डेढ़ कप मैंने पनीर लिया है, घर का बना हुआ पनीर है जिन्हें मैंने अच्छे ढंग से मसल लिया है। अब थोड़ा सा पानी डाल दिया है इसमें और इसे कर देंगे अच्छे ढंग से मिक्स। वाह यार, सच में मसालों की जो खुशबू आती है ना, इंडियन मसालों का कमाल ही ऐसा है यार, मतलब सब्जी में जो ये खुशबू और रंग भर देते हैं ना, मज़ा आ जाता है इससे। बस अच्छे ढंग से इसे हिलाना है हमने। अब हिलाने के बाद हमने क्या करना है, जो हमने मटर उबाले थे ना वो मटर इसमें डाल देंगे, क्योंकि मटर बाद में इसमें डालने हैं क्योंकि मटर गल चुके हैं। पहले डालेंगे तो मटर बिल्कुल मलीदा सा हो जाएँगे, मतलब बिल्कुल घुल जाएँगे। इसलिए जब भुर्जी बन जाएगी ना फिर इसमें मटर डालिएगा और एक से दो मिनट और पकाइएगा, बस एक से दो मिनट। वाह यार वाह, क्या रंगत बनी है सब्जी की, बहुत ही अच्छी लग रही है, खाने में तो मज़ा आ ही जाएगा। बस ऊपर से डाल देते हैं थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाले के बिना सब्जी का टेस्ट वैसे ही अधूरा हो जाता है। तो बस ये गरम मसाला डालिए अच्छे ढंग से, इसे फिर मिक्स कर दीजिए। आप इसे एंजॉय कीजिए, मतलब चाहे चावल के साथ, साथ में दाल है तब भी मज़ा आएगा। एक बार बना के देखेंगे ना तो आपका मन करेगा बार-बार इसी रेसिपी को बनाने का, और बच्चों को भी आप टिफ़िन में दे सकते हो ये paneer bhurji, इतनी बढ़िया बनती है। तो लीजिए जी, पेश है Amritsari dhaba style paneer bhurji. आप भी ट्राई करिएगा और बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में ये रेसिपी आपको कैसी लगी।